अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत टेस्टी dahifulkirecipe। बहुत लाजवाब डिश है ये। इसके लिए लिया है मैंने थोड़ी सी दही जो घर में मैंने जमाई हुई है। एक कप के आसपास ही बेसन है, आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। प्याज, hari mirch और ये लहसुन की लाल वाली चटनी जिसका हमने एक शॉर्ट भी डाला हुआ है। थोड़ी सी लाल मिर्च, खाने वाला soda और नमक। बहुत थोड़ा सा लेना है खाने वाला soda और ये डालने के लिए थोड़ा सा Hara dhaniya. सबसे पहले ये लाल मिर्च, नमक और खाने वाला soda डालकर बेसन को अच्छी तरह से फेंट लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बेसन को तैयार करना है इस तरह से। बेसन तैयार कर लेंगे हम। ये देखिए माशाल्लाह बहुत अच्छा बेसन तैयार हो गया है। ये फेंट लिया है इसको। और hari mirch और piyaaz जो हमने ली थी उसको बारीक चॉप कर लिया है मैंने, बिल्कुल बारीक इसको काट लेंगे और इसमें मिला देंगे बेसन में। थोड़ा सा Hara dhaniya भी डालेंगे हम और बाकी Hara dhaniya थोड़ा रोक कर चलेंगे। थोड़ा सा Hara dhaniya डाल दिया मैंने इसमें और इसको अच्छी तरीके से मिला लेना है। ये इसमें मिक्स हो गया है। बेसन अच्छे से बन जाएगा तो फुल्कियाँ भी बहुत अच्छी बनेंगी। इसको अच्छी तरह से फेंट लेना चाहिए। एक बर्तन में लिया है मैंने सरसों का तेल, आप कोई और भी ले सकते हैं, मैं सरसों का ले रही हूँ। और इसमें केयरफुली ये आराम से ऐसे रख देंगे। आप इसको चम्मच से भी रख सकते हैं, लेकिन मैं हाथ से ही रख रही हूँ। ये देख रहे हैं आप, बेसन अच्छे से फेंटा है इसलिए फुल्की पानी में तैर गई है, सॉरी तेल में ऊपर तैर गई है। ये देखिए ये आसानी से तली जाएंगी। इनको अलट पलट करेंगे हम। ये देखिए बहुत अच्छे से ये सिक रही हैं। ये हो गई है तैयार और इनको हम निकाल लेंगे तेल से बाहर। अब दही को लेंगे हम, दही को अच्छी तरीके से मैश करेंगे और इसमें डालेंगे वो लाल वाली चटनी, इसको मिलाएंगे इसके अंदर।
फ्रेंड्स, इतनी जायके की डिश है कि हर चीज़ के साथ खाएँ या इसको ऐसे ही सादी भी खाएँ। और कमोबेश ये घर में सभी को पसंद होती है और बहुत जल्दी ये तैयार हो जाती है आसानी से। इसमें डाल देंगे ये हम फुल्कियाँ। पानी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं इसमें, गाढ़ा या पतला मैंने इस तरह का रखा है। ये देखिए, जो तेल हमने फ्राइंग पैन में है उसी में मैं इस तरह से एक चमची रखकर थोड़ा सा ज़ीरा इसके लिए ब्राउन कर लूँगी और ये डाल दूँगी इसके ऊपर बहुत थोड़ा सा, बिल्कुल। ये देखिए, और ये माशाल्लाह इतनी जायके वाली डिश है और इसको Hara dhaniya लगाकर हम तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना ये आपको कैसी लगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इसी तरह हमारे साथ बने रहें। और प्लीज़ फ्रेंड्स, लाइक ज़रूर किया करें आप, इससे हमें अच्छा सपोर्ट मिलता है। और मुझे बताएं आगे आप और क्या देखना चाहेंगे, कौन सी डिश देखना चाहेंगे। आपके लाइक्स हमें मिले, आपका सपोर्ट हमें मिले, इसीलिए हम वीडियो बनाते हैं। हमारे साथ आगे भी इसी तरह बने रहें। अल्लाह हाफिज़।